नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel BEERU ACADEMY पर। सभी को गुड मॉर्निंग, वंदे मातरम, जय हिंद। उम्मीद करता हूं कि आप लोग एकदम स्वस्थ, मस्त और अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर व्यस्त होंगे। डियर, बात करेंगे आज की महत्वपूर्ण खबरों की। सबसे पहले बात करेंगे जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती को लेकर के रद्द करने की जो मांग है वो लगातार स्टार्ट हो चुकी है। बात करेंगे जो पीईटी का एग्जाम होता है उसकी वैधता को बढ़ाने को लेकर के एक बड़ा जो कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं मुहिम छेड़ दी गई है और अब इसकी जो वैधता है वो पाँच साल करने पर विचार किया जा रहा है। आइए आपको पूरी न्यूज़ से रूबरू करवाए देते हैं। जितने लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, सबसे पहले सटीक ऑथेंटिक अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। डियर, आपकी स्क्रीन पर पहली न्यूज लगी हुई है, आप देख सकते हैं एडेड जूनियर शिक्षक भर्ती परीक्षा दोबारा कराने की उठने लगी मांग। डियर, आप जानते हैं कि प्रदेश के अशासकीय सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूल में अठारह सौ पंचानवे पदों पर शिक्षक भर्ती में गड़बड़ी सामने आने के बाद से प्रक्रिया अटकी हुई है। ऐसे में प्रतियोगियों ने सीएम योगी को पत्र भेजकर दोबारा परीक्षा कराने की मांग की है। परीक्षा में गड़बड़ी के बाद से प्रभावित है प्रक्रिया, अभ्यर्थियों को इंतजार है जल्द हो भर्ती। जैसा कि आप जानते हैं कि जो जूनियर एडेड की भर्ती की परीक्षाएं हैं इसका जो रिजल्ट है वो दो से तीन बार रिवाइज्ड भी हुआ, लेकिन अभी तक इसका जो मामला है वो माननीय कोर्ट में चल रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, प्रतिनिधि मंडल के शीतला प्रसाद ओझा ने बताया है कि पत्राचार के माध्यम से मामले की जानकारी मुख्यमंत्री को दी गई है। शिक्षक भर्ती की परीक्षा में कई विवाद चल रहे हैं, जिस कारण पूरा मामला न्यायालय में अटका हुआ है। पहली बार एडेड जूनियर स्कूलों में सीधी शिक्षक भर्ती के लिए विज्ञापन जारी हुआ था। तत्कालीन सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी संजय कुमार उपाध्याय के भ्रष्टाचार में संलिप्तता सामने आने के बाद उन्हें जेल भेज दिया गया। इसके बाद जांच के दौरान कई अभ्यर्थियों के नंबर बदल गए, कई का परिणाम अमान्य घोषित कर दिया गया। ये सभी मामले कोर्ट में लंबित हैं। तो आपने देखा था कि धांधली काफ़ी बड़े स्तर पर जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती में हुई थी और उसको देखते हुए तत्कालीन जो उस समय पीएनपी के सचिव थे संजय कुमार उपाध्याय, उनको आनन फानन में तुरंत जो है हटा करके जेल उल भेजा गया था, सारी प्रक्रियाएं की गई थी और फिर मामला कोर्ट की दहलीज में पहुंच गया था। और आप जानते हैं जब कोई मामला कोर्ट में लंबित हो जाता है तो उसमें काफ़ी ज़्यादा जो समय है वो टाइम है वो वेस्ट होता है। इसलिए जो छात्र हैं वो कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी से ये गुहार लगा रहे हैं कि इस भर्ती परीक्षा को आप पूरी तरीके से रद्द कर दीजिए, क्योंकि इसमें काफ़ी धांधलियाँ हुई हैं और नए सिरे से आप लोग परीक्षा का आयोजन करवाइए। देखने वाली बात होगी कि मुख्यमंत्री जी इस पर क्या कदम उठाते हैं, क्या जो ये जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती है इसकी परीक्षाएँ फिर से होंगी और जो रिजल्ट आ चुका था वो पूरी तरीके से रद्द होगा, ये आगे आने वाले समय में स्पष्ट हो पाएगा। फिलहाल परीक्षा में जो गड़बड़ियां हैं पूरी तरीके से वो प्रभावित हैं। प्रक्रिया में अभ्यर्थियों को इंतजार है कि भर्ती जल्द हो, लेकिन मामला कोर्ट में है और कोर्ट कचहरी में काफ़ी ज़्यादा समय वेस्ट होता है। इसलिए अभी कह पाना कि जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया जल्द शुरू होगी, ये थोड़ी जल्दबाजी होगी। डियर, बात कर लेते हैं अगली खबर की। तो अगली खबर आप देख सकते हैं, कट ऑफ के फेर में ज़्यादातर अभ्यर्थी हुए परीक्षा से बाहर। आप जानते हैं डियर, जो पीईटी का कट ऑफ है डियर, इसमें जो वैधता है, इसकी अवधि है, उसको पाँच वर्ष किए जाने की मांग की जा रही है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यूपी ट्रिपल एस सी की ओर से प्रारंभिक जो पात्रता परीक्षा है पीईटी में शामिल होने के लिए श्रेणीवार न्यूनतम कट ऑफ निर्धारित न होने से ज़्यादातर जो अभ्यर्थी हैं परीक्षा में शामिल होने से वंचित रह जा रहे हैं। इस मुद्दे पर अभ्यर्थियों ने सोशल मीडिया पर अभियान शुरू किया है। साथ ही मुख्यमंत्री और आयोग के अध्यक्ष को सैकड़ों की संख्या में मेल भी भेजी गई हैं। अभ्यर्थियों का कहना है कि अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की ओर से पीईटी में शामिल अभ्यर्थियों के लिए विभिन्न प्रकार की भर्तियों का संचालन किया जाता है। आयोग पदों की संख्या के मुकाबले पंद्रह गुना अभ्यर्थियों को शॉर्टलिस्ट करता है, लेकिन इस प्रक्रिया में कम अभ्यर्थियों को शामिल करने का मौका मिलता है। खासकर कम पदों वाली भर्ती में ज़्यादा अभ्यर्थी शामिल होने से वंचित रह जाते हैं। इसलिए कहीं ना कहीं जो अभ्यर्थी हैं डियर, वो ये मांग कर रहे हैं कि इसकी जो वैधता है वो पाँच साल की जाए और कट ऑफ जो है हर एक एग्जाम के लिए हो, जिस भी एग्जाम के लिए हो, पहले से फिक्स होनी चाहिए, ताकि अभ्यर्थी उसी हिसाब से अपनी तैयारी करे। क्योंकि कुछ छात्र ऐसे हैं जो तैयारी तो करते रहते हैं, लेकिन जब शॉर्ट लिस्ट की जाती है तो उनका नंबर ही नहीं आ पाता, तो इसलिए काफ़ी छात्रों का इससे नुकसान भी हो जाता है। तो कहीं ना कहीं इसकी जो वैधता है पाँच साल करने की और एक फिक्स कट ऑफ करने की मांग की जा रही है। लेकिन देखने वाली बात यह भी होगी कि आयोग इस बात को सुनता भी है या नहीं, ये निकट भविष्य में तय हो पाएगा डियर। तो आज का अपडेट वीडियो था, कैसा लगा कमेंट जरूर करिएगा। इसी तरह की सटीक और ऑथेंटिक अपडेट से पल पल के लिए जुड़े रहने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे ही शिक्षा जगत से जुड़ी हुई और कुछ महत्वपूर्ण खबरें आएंगी, हम आपसे तुरंत जुड़ करके आपको तुरंत सटीक और ऑथेंटिक एनालिसिस तुरंत मुहैया कराएंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, लव you guys, Vande Mataram.